नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है, तो जी हाँ दोस्तों, लेखपाल के मिन्स का फार्म कैसे फिलक परना है, आइए हम आप सभी लोग को बता देते हैं, तो चलिए वीडियो को बिना देरी के सुरू करते हैं, सबसे पहले आपको सरकारी रिजल्ट पर जाएं, यहां पर क्लिक करें, क्लिक करने के बाद आपको अफिस्यल साइट पर ही ले जाए जाएगा, यह वाला जो कालम है आ रहा है, लेकपाल मुख परिच्छा के अंतरगत लिखित परिच्छा है, तो साट लिस्ट करना, तो इस वाले कालम को आप सभी लोग को क्लि कर दिया हमने देखिए आप से लोग के सामने कुछ ऐसा पैनल खुल जाएगा, जिसमें आप से लोग को पहले वाले पर क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद आप से लोग का लिख पाल का रिजिश्ट्रेशन नंबर, जो आप से लोग ने लेकाल का फॉर्म भराऊगा 25 रुपए दे करके पेट का रिष्टेशन नमबर डालके वह वाला रिष्टेशन नमबर यहां पर डालना है साथी में डेटा बर्थ अपना जो है जेंडर और वेरिफिकेशन करके सी रिजल्ट पर कर देना है जिन भाईयों यहां पर कंडिडेट फूल नेम फादर नेम और डेटा बर्थ और वेरिफिकेशन कोड डाल करके यहां पर सर्च कर देंगे तो आपका लिखपाल का आपके सामने आ जाएगा रिष्टेशन नमबर फिर उसके बाद आप से लोग को क्या करना है बैक जाना है फिर जो रिष पर यहां पर आपसे लोग को फिल अप करना है तो कुछ इस प्रकार से जहां दोस्तों रिष्टेशन नमबर सारे डेटेल हमें डाल दिया है सी रिजल्ट पर क्लिक करते हैं सी रिजल्ट पर क्लिक करने के बाद आप से लोग के सामने यह चीज़ खुल जाएगा अगर आप लिखेगा you are eligible for the main examination फिर उसके बाद यहां पर आप सभी लोगों का fees payment के लिए option आएगा तो आईए उसको देख लेते हैं जैसा कि स्क्रीन पर आप सभी लोग देख पा रहे होगे click here to pay examination fees इस पर click करना है फिर उसके बाद का step easy है payment करना है यहां पर आप किसी भी मूर से payment कर सकते हैं चाहे हो गूगल पे हो चाहे काड के थुरू ऐसी इजली आप सो भी लोग 200 रुपए payment इसका है जनरल और EWS वालों के लिए तो जहां दूस्तों वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक ज़रूर करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद